हेलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक अगेन आज की इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टन्ट लॉओ और इस लॉओ का हमारे डे टुडे लाइफ में भी बहुत सारा यूटिलाइजेशन है तो वो चलो हम स्टडी करते हैं कि वो लॉओ लॉओ कौन सा ह और उसको हम डे टुडे लाइफ में कहा पर और कैसे यूज़ कर सकते हैं तो वो जो लॉओ हम स्टडी करने वाले हैं वो हैं हेन्रीज लॉओ हेन्रीज लॉओ देखो नेम तो बहुत ही जाधा इंटरेस्टिंग है चलो अब इसके लिए स्टडी भी करते हैं कि यह क्या होता है और यह किस चीज़ के लिए दिया जाता है तो आप सबसे पहले हम देखते हैं Henry's Law स्टार्ट करने से पहले आप सभी को पता है आपने और ये जरूर अब्जफ किया होगा कि जब भी हम कोल्डरिंग की बॉटल लेते हैं कोल्डरिंग की बॉटल जब तक चिल्ड रहती है ठंडी रहती है तो उसमें जादा गैस रहती है रहती है या नहीं जो हमने गैस कोंसे सीओ टू गैस होती है उसमें तो वो सोडा वाटर में जो सीओ टू गैसी वाटर रहती हो बहुत जादा कॉंटिटी में रहती और जैसे ही उसका टेंप्रेचर कम होता है वो कोल्डरिंग पिने में उतना मजा नहीं आता है तो ऐसा क्य होता है चलो अभी हम study करते हैं तो देखो Henry's Law होता क्या है Henry's Law क्या होता है और सबसे पहले हम यह देखेंगे Henry's Law किसके लिए अतलिकेबल होता है Henry's Law जो हमें बताता है Henry's Law gives us the relation between relation between pressure and amount of gas pressure and amount of gas in solution कि amount of gas कितना होता है और उसमें किस तरीके से pressure apply होता है या फिर pressure किस तरीके से affect होता है वो हम इसमें देखने वाले तो देखों क्या कहता है Henry's Law Henry's Law यह कहता है कि amount of gas dissolved amount of gas dissolved in solution is directly proportional to pressure pressure बहुत ही easy concept है वो क्या कह रहा है कि किसी फी gas में किसी भी solution में कितना gas involved dissolved होना चाहिए वो किसके उपर depend करता है pressure के उपर इसने एक relation भी दिया वो amount of gas इसने m के factor में दिया कि भाई amount of gas यह क्या है amount of gas तो amount of gas is directly proportional to P ठीक है या फिर हम कह सकते कि pressure is directly proportional to और amount of gas हम कैसे बताएंगे amount of gas हम बताएंगे in terms of mole fraction हम mole fraction के terms में इसको हम बता सकते कोई एक तो unit हमें लेना पड़ेगा तो हम यह यहाँ पर जो हम जो method होता है to express the concentration उसमें से हम एक method ले रहे है और वो method कौन सा है mole so अभी हमने कहा कि हम यह amount of gas mole fraction में ले सकते तो इसी को question हम इसी को कैसे लिख सकते या तो हम ऐसे लिख सकते है या फिर हम यह कह सकते है कि pressure of gas is directly proportional to mole fraction mole fraction right? mole fraction means क्या होगा? mole fraction means होगा amount of the gas और mole fraction of gas हम कह सकते है इसी को जब आप simplify करते हो तो अब हमें पता चलते है कि pressure हमने P से दिखाया और is equal to यहाँ पर हम एक constant ले लेते हैं जो कि क्या होता है? KH और mole fraction को हम किस में दिखाएंगे? X में ठीक तो यह हो गया है हमारा relation और यह होता है Henry's law तो फिर से एक बार समझते है Henry's law क्या होता है? Henry's law क्या कहता है? कि pressure of the gas is directly proportional to the mole fraction and this KH stands for Henry's constant KH किसे हम कहते है? Henry's constant कहते हैं तो यह होता है Henry's constant KH की value अब देखो KH जो है जब हम इसके और इसके भी day-to-day life में काफी सारे applications है तो अभी हम देखेंगे यह day-to-day life में कौन-कौन से application से वरो किस तरीके से work चलो अब हम देखते हैं कि हम इसको किस तरीके से utilize कर सकते हैं अभी हमने KH क्या कहा? KH को हमने कहा है Henry's constant KH को क्या कहा हमने? Henry's constant अभी KH किस तरीके से affect करता है? वो भी जल्दी से हम देख लेते अभी जब आप इसको simplify करोगे तो हमें यह देखता है कि KH is equal to P upon X it means KH जो है वो inversely proportional to X तो इसका मतलब क्या होगा? कि अगर constant की value अगर KH की value जादा है तो amount of gas कैसे होगा? lower होना चाहिए उसमें amount of gas dissolved कितना होगा? कम होगा बढ़ अगर KH की value कम है तो dissolved amount of gas जादा होगा और साथ में ही हम यह भी देखते है कि KH की value होती है directly proportional to temperature मतलब अगर temperature बढ़ गया तो KH की value भी बढ़ जाएगी और third point जो है वो है KH जो होता है यह different होता है for different gases मतलब different different gases के लिए यह different होता है अब जलो देखते हैं इसका day to day life में practical use हम कहा करते हैं चलो अब हम कुछ examples देती हो मैं आपको सबसे पहले example हमने दिया carbonated drinks का carbonated drinks में हम देखते हैं कि कभी भी हमारे cold drinks का जैसे ही temperature increased होता है समझ अब इसको correlate करो temperature increase होगा मतलब अगर हमने उसको chilled नहीं रखा temperature increase होने से cage बढ़ेगा और अगर cage बढ़ गया तो amount of gas कैसे होगा automatically कम हो जाएगा और इसी लिए हम अगर थोड़ी सी normal temperature वाली भी अगर cold ring पीते हैं तो वह हमें वो burning sensation उतना मज़ा नहीं आता है यह हो गया एक application second application में आपको बताती हो और वो है हम यह देखते कि aquatic animals जो है वो सभी बहुती comfortable feel करते हैं किसमे cold water में warm water में वो अपने आपको comfortable feel नहीं करते वो किसमें करते cold water में जब वो cold water में अपने आपको comfortable feel क्यों करते हैं cold water में कम temperature होता है कम temperature रहेगा तो KH की value भी कम रहेगी और KH की value कम रहेगी तो उसके अंदर जो gas कॉंसे gas? dissolved oxygen है dissolved oxygen जादा रहेगी तो अगर जादा dissolved oxygen चाहिए हमें तो हमें KH की value क्या होनी चाहिए? कम होनी चाहिए KH की value कम कब होती है? जब उसका temperature कम हो और इसी लिए aquatic animals जो है यह सभी cold water में ज़ादा comfortable, comfortably रहते हैं और इसी लिए हम देखते हैं कि जब भी temperature increased होता है और अगर यह aquatic animals अगर पानी के surface पे आगे तो उनको क्या होता है? बहुत सारे animals even die भी हो जाते हैं और कुछ animals को comfortable बिलकुल भी feel नहीं होता है तो हमने यहां Henry's law में एक हमने पढ़ाएं क्या पढ़ा? कि pressure of that gas is directly proportional to mole fraction of the gas pressing and I hope आपको Henry's law भी अच्छे से सबज में आ गया होगा और आप सभी को इसके numericals की practice जरूर कह करनी है और साथ में ही यह जो हमारे checkpoints है यह जो बहुत important checkpoints है यह आपको याद रखना है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा So thank you and have a good day ahead